तो Samsung Edge Panel के लिए एक नया update जो है वो रोल आउट कर दिया है samsung ने आज अपने कुछ डिवाइसेस के लिए। तो आज के इस वीडियो के अंदर डिटेल में बात करेंगे इसी नए update के बारे में जो कि samsung के डिवाइसेस में रोल आउट किया गया है edge panels का। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 90 लाइक, 90 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पे यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि 15,000 सब्सक्राइबर्स हमें बहुत ही जल्द कंप्लीट करने हैं, तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो update चेक करने के लिए आपको सबसे पहले जाना है गैलेक्सी स्टोर में, उसके बाद आपको मेन्यू पे क्लिक करना है, updates पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दो नए updates मिलेंगे, एक है ऐप्स का और एक है edge panels का। तो सबसे पहले बात करते हैं edge panels की। तो यहाँ पर edge panels में, यहाँ पर Edge Panel में सभी पैनल्स आ जाते हैं, जो ऐप Edge Panel है, पीपल्स Edge Panel, क्लिपबोर्ड हो गया, यहाँ पर कंपास हो गया, सभी पैनल्स हमें देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर इसमें What's New में देख सकते हैं fixed bugs and improved stability. तो यहाँ पर जो बग्स आ रहे थे, प्रॉब्लम्स आ रहा था वन you आई 5.0 के बाद, तो उसको फिक्स किया गया और साथ ही स्टेबिलिटी को भी इम्प्रूव किया गया है इस नए update के अंदर। इसके अलावा ऐप्स पैनल के लिए भी एक update रोल आउट किया गया है। यहाँ पर कुछ इस तरह से देखने को मिलता है ऐप्स Edge Panel, तो इसके लिए भी एक update रोल आउट किया गया है और इस update में भी स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है और जो बग्स आ रहे हैं उन बग्स को फिक्स किया गया है। तो इन दोनों एप्लीकेशंस को करते हैं update और देखते हैं क्या कुछ इम्प्रूवमेंट्स किया गया है। तो यहाँ पर ये update हो रहा है, 4.54 MB का ये update है। तो यहाँ पर ये जो है वो update हो रहा है दोस्तों इंस्टॉल। तो यहाँ पर ये हो चुका है इंस्टॉल। अब करते हैं ऐप्स Edge Panel को update. तो यहाँ पर ये भी update हो रहा है, 4.41 MB का ये update है, तो ये भी update हो रहा है इंस्टॉल। तो यहाँ पर ये हो चुका है इंस्टॉल। तो देखिए दोस्तों, वन you आई 5.0 के बाद क्या हो रहा था कि कुछ बग्स आ रहे थे। यहाँ पर जो Edge Panel है वो यहाँ पर कभी-कभी वर्क नहीं करता था, तो उसको यहाँ पर फिक्स किया गया है। अगर बात करें तो यहाँ पर अगर Edge Panel की, तो यहाँ पर सभी पैनल्स देखने को मिल जाते हैं। ऐप्स हो गया, स्मार्ट सिलेक्ट हो गया, टास्क हो गया, पीपल Edge Panel हो गया, यहाँ पर वेदर हो गया, टूल्स हो गया, रिमाइंडर, क्लिपबोर्ड, यहाँ पर सभी पैनल्स हमें देखने को मिल जाते हैं। इन सभी पैनल्स में कोई अगर बग्स आ रहा था तो उसको यहाँ पर फिक्स किया गया है। बात करें ऐप्स Edge Panel की, तो यहीं पर हमें ऐप्स का जो पैनल है वो देखने को मिलता है।
इसके अलावा आप इसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर अगर बात करें ऐप Edge Panel की, तो यहाँ पर देख सकते हैं ये है ऐप्स Edge Panel. तो इसमें भी कुछ बग्स आ रहा था, प्रॉब्लम्स आ रहा था, तो उसको फिक्स किया गया है ऐप्स Edge Panel में। तो update कीजिए गैलेक्सी स्टोर पे जाकर और यूज कीजिए Edge Panel को। तो यही था आज के इस वीडियो में। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पे यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। साथ ही आज से जो भी यहाँ पर पहले कमेंट करेगा उन कमेंट्स का मैं यहाँ पर नाम लूँगा। तो यहाँ पर कमेंट किया है लोफी हिट टॉप ने, तो आप इनके भी चैनल को चेकआउट कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।